घड़े वाला कूलर इसका हमने नाम रखा है घड़े वाला कूलर तो मिट्टी का घड़ा होता है और उसपे जो इवापोरेशन के द्वारा मिट्टी का घड़ा जो पानी ठंडा करता है उसी प्रसेस को यूज करके हमने एक मिट्टी का घड़ा का कूलर बनाने की कोशिश की कूलर को घर पे रखना उसका बिचली खर्च हर किसी के बस की बात तहीं होती है मध्यंबर्ग ये परिवार को उमस्परी गर्मी से रहत के लिए गया के एक टीशर महिना सुसमेता सान्याल ने घड़ी वाला कूलर बना डाला सुसमेता के घड़े वाले कूलर की चर्चा दूर दूर तक हो रही है ये खास तरह का कूलर लोगों को ना सिर्फ गर्मी से बचा रहा है बलकि पर्याबरन का संद्रक्षन भी करता है ये कूलर खासकर मध्यम बर्ये परिवारों के लिए काफी लायब दायक सिध्ध हो रहा है इस कूलर में काफी उर्जा की जोरत नहीं होती है एक तरze कहसे हैं कि ये कूलर इकूफ्रेंड्ली है इस कूलर में बाल्टी काउप योग साचा के लिए किया गया है जोके कहें भी आसाने से ले जाया जासकता है बीरी रोऊस बिहार के लिए गया से आसेश कुमार की कड़े वाला कूलर तो मिट्टी का घडा होता है और उस में हमारा बहुत कम लागत में हम ऐसा एक कूलर बनाना चाहते हैं जո हम अपने वैसे महिलाव मित्रों को सबचा को काम काजी हैं खेतों पर काम करते हैं या फिर वैसे चोटे वेवसाई लोग जो हमारे भाई बंदू ठेलो पर मूफली चार्ट गोलगप्या दी बेच कर अपना जीवन निर्वाहन कर रहे हैं उनके लिए और छात्रों के लिए जो अपने परिक्षाओं की तैयारियां कर रहे हैं उन छात्रों के लिए भी ये बहुत उपियोग जणन किहें वह ये कि हम इसे सूर्य की उर्जा से चलाना चाहते हैं तो वह भी हमने किया था और अब आगे बढ़ कर हम कच्रे से निकली हुई जो इलेक्टिसित्यिर्ट्य जो ऊर्जा है एनर्जी है उसको भी इसमें लगाना चाहते हैं और हम्यारा जो कूलर है ये कच्र में हमारे यहां पर दिवाली का बहुत महत्व है और हमारे यहां पर छट पूजा का बहुत महत्व है और हमारे यहां पर शिवरात्री का बहुत महत्व है तो हम जानते हैं कि दिवाली में हम सफाई करते हैं और शिवरात्री के दौरान भी शिवरात्री का जिक्र मैंने इसलि अपने आसपास के जितने छेतर हैं वहाँ पर लोगों से जाकर कूड़ा जो है उनके पास जो वो डंप कर देते हैं उनको पहले जागरूप करना कि नगर निगम के करमचारी जब आपके हाँ पर सुबह सुबह आए तो प्लीज आप अपना जो खूड़ा है वो उनको उठकर कई बारी वयस्तका का कारण या फिललेज़नेस के कारण हम कूड़ा नहीं दे पाते हैं और क्या करते हैं कीवगा कूड़े डान में कूड़े को डंप कर देते हैं तो वowiसा कूड़ा जो जेविक है उस से हमने vaumimie compost बनाया और वही compost उन सब लोगों को बना कर एक पौधे के साथ gift किया और जो हमारी पूरी team है शालेंदर सर हमारे वड़ियच सिक्षक हमारे विद्या लेके हम लोग की पूरी team हम लोग जाग रूपता और अधियन और ये जो plant हम उन लोगों को देते हैं उनकी फिर देखभाल भी हम लोग करते हैं, तो उन खाद के रूप में उनको गिफ्ट किया अज़ा प्लांट भी और मैनियोर भी, और साथ ही साथ उनके हां से जो पेंट के डब्बे और यह पुराने पाइप हैं, वो हमें मिले और जो बैटरी है, वो हमें मिली और जो पुराने मिट्टी के घड़े या बरतन हैं, जो टूट फूर जाते हैं, उन सब को हमने खटा किया और उन सब को जोड कर ही यह कूलर हमने बनाया है, और ये कुलर भी हम उन लोगों को देना चाहते हैं, गिफ्ट भी करना चाहते हैं, ताकि कच्रे का जो प्रबंदन है, उसका एक टिकाउ और उपाय निकल सके, और लोगों में ये जागरुकता आ सके, क्योंकि अब बहुत जरूरी हो गया है, कि हम कच्रे का जितना उत्पाद जो पहले अभी थें, तो मंसूरी सर उनका और हमारे माधिमिक सिक्षा के जो डीपी ओ सर है, आनन जी, उनका मार्ग दर्शन, और हमारे विद्याले के पूर्व प्रधानचार चोहान सर का मार्ग दर्शन, और हमारे विद्याले के जो छात्र हैं, विश्विजीत, संध्या प्रसंजीत, नेहा, करिश्मा, चांदनी, काजल, नीतु और हमारे विद्याले के जो वरिय सिक्षक है सालंदर सर और सर्वजीत सर का बहुत बढ़ा बहुत बढ़ा योगदान रहा है और आपको पता है यह कोई भी काम करने में टीम वर्क बहुत इंपोर्टेंट है तो मैं बहुत सा भागे शाली हो कि मुझे इतनी अच्छी टीम मिली और इसी की वज़ा से आज हम यहां तक पहुच पाएं जी मैं शुष्मिता सन्याल और उच्छी विद्याले चंदोती गया में आजसा सिक्षी का कारे रत हूं तो काफी मुझे 8 साल हो गये काम करते हुए और ब इनवेशन एडवाइशरी कांसिल उनकी तरफ से इन्वेस्ट इंडिया के अंतरगत एक नौ मिशन जो इजाद किये गये हैं तो उनमें एक मिशन है वेस्क टू वेल्थ तो उसमें मैंने अपना प्रोजेक्ट समिट किया था और उन लोगों को काफी अच्छा लगा मेरा प 33 स्टेट से तो